अगर व्यक्ति चाहे तो बस कुछ यातायात के नियम का पालन करके खुद को तथा और दूसरों को भी सुरक्षित रख सकता है। यहाँ कुछ साधारण भारत के यातायात के नियम का मतलब बताया गया है, जिनका पालन करके हम हमारे यातायात को बेहतर बना सकते हैं। तो यातायात की इस बड़ी समस्या से आसानी से छुटकारा भी मिल जाएगा। दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिए ताकि आपको सारी जानकारी मिल जाए और आप दूसरों को नुकसान पहुंचाने से और आप खुद भी नुकसान पाने से भी बच जाए। तो दोस्तों हमारा इस वीडियो को प्लीज़ आप दूसरों तक शेयर जरूर कीजिए ताकि बहुत से ऐसे लोग हैं कि अपने आप को सुरक्षित रखने के चक्कर में दूसरों को भी नुकसान पहुंचाते, दूसरों तो को सुरक्षित करने के चक्कर में खुद भी नुकसान पहुंचा लेते। यानी कि ऐसा नहीं है, दोनों को भी सुरक्षित रहना सबसे पहले बहुत ज़रूरी है ताकि हम घर से निकले तो तब हम घर आने तक अपने घर में अपने लोग अपने लोग हमारे लिए इंतज़ार करते रहते। ये क्यों नहीं भूलते, भूल जाते आप लोग? क्योंकि मैं ऐसा बहुत जगह देख रही हूँ, कभी-कभी ओवरटेक करके और हम सा-, सामने वाली गाड़ी को टक उसको पीछे करके हम आगे निकल जाए, ऐसा करने के चक्कर में गाड़ी को कभी-कभी धक्का भी लगा देते हैं। उसके वजह से कभी लेडीज़ के भी ओवरटेक करने के समय लेडीज़ कभी-कभी घबरा कर भी लेडीज़ अपना बाइक खुद हाथ छोड़ देते हैं। इस तरह से बहुत सारे एक्सीडेंट हो जाते हैं क्योंकि गाड़ी चलाने के लोगों में और सिर्फ लेडीज़ ही नहीं और बड़े बुजुर्ग भी गाड़ी चलाते रहे। कभी-कभी उन लोगों को बड़े से हॉर्न बजाने से भी उन लोगों को प्रॉब्लम हो जाता है। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को दूसरों तक शेयर ज़रूर कीजिए ताकि हम आज हमारे channel के ज़रिए एक छोटी सी कोशिश है, अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ ज़रूर व्हाट्सएप और फेसबुक में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। चलिए दोस्तों अभी बिना देरी के शुरू करते हैं। channel को SUBSCRIBE करना और नोटिफिकेशन ऑन कर लेना ना भूलें ताकि हमारे channel में COINS और नोटों की रिव्यूज़ देते रहते हैं हमेशा, तो आप तक सबसे पहले इस वीडियो पहुंचते रहेंगे। Hello friends, welcome to my channel. हमारे allinoneadvice channel को SUBSCRIBE कीजिए और बाजू वाली इस बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि हमारे वीडियोस आपको सबसे पहले मिलते रहेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सारी जानकारी के लिए वीडियो को प्लीज़ शुरू से अंत तक ज़रूर देखिए। अपने वाहन की पार्किंग का ध्यान रखें, क्योंकि अपने वाहन की पार्किंग इस तरह से ना करें कि वह दूसरों के लिए मुश्किल बन जाए। आप थोड़े समय के लिए भी पार्किंग करना चाहते तो तब भी सही जगह पर ही पार्किंग करें ताकि दूसरों को कोई भी दिक्कत ना हो।
और सड़क पर ड्राइव करते समय ओवरटेक ना करें, क्योंकि जब भी आप ड्राइव करते हैं तो किसी से भी रेस ना लगाए। यह ज़रूरी नहीं कि कोई आपसे आगे निकल गया तो आप भी उससे आगे निकले और यातायात के नियम को तोड़ दे। अगर आप यातायात के नियम का पालन करते हुए गाड़ी चलाते हैं तो यह आपके और साथ साथ दूसरों के लिए भी अच्छा होगा। बहुत ज़्यादा और लगातार हॉर्न का उपयोग ना करें, क्योंकि अगर आप लगातार हॉर्न बजाते हैं तो इसका मतलब यह नहीं कि आगे लगा हुआ जाम जल्दी क्लियर हो जाए। इससे सिर्फ सामने वाले व्यक्ति पर दबाव बनता है और ध्वनि प्रदूषण फैलता है। इससे अच्छा होगा कि आप थोड़ा इंतजार करें और सामने वाले को निकलने का मौका दो। एक तरफा रोड, इस तरह रोड रहने जब आप सोच समझकर गाड़ी जरूर चलाइए। जब आप एक तरफा रोड में होते हैं तो उसे फॉलो करें तथा उसे तोड़े नहीं। यह कुछ दूरी के लिए होता है, यह ड्राइवर की सुविधा के लिए ही बना होता है, तो इसे फॉलो करें। अगर कोई अपना समय को बचाने की उम्मीद से गलत साइड में चलता है तो वह अपने साथ साथ दूसरों का भी समय खराब करता है। अगर आप किसी लेन में हो तो उसे फॉलो करें, बिना किसी अनुदेश के लेन को तोड़े नहीं। अगर कोई व्यक्ति अपने समय को बचाने की दृष्टि से लेन को तोड़ता है तो वह आने वाले की वाहन को प्रभावित करता है। यू टर्न, यह ध्यान रखिए कि यू टर्न ड्राइवर का अधिकार नहीं है, यह बस ड्राइवर की सुविधा के लिए बना होता है। जब भी आप यू टर्न पर हो तो आगे पीछे के ट्रैफिक को देख ले तथा सभी की सुविधाओं को देखते हुए यू टर्न कर ले। और हाथ सिग्नल, अगर आप हाथ सिग्नल का उपयोग करते हैं तो यह आपके पीछे चल रहे व्यक्ति के लिए सुविधा होती है। इससे आपके पीछे चल रहा व्यक्ति आपके साइड को समझकर सेफ ड्राइविंग कर सकता है। यातायात के संकेत और यातायात की नीति, यह जो यातायात संकेत और यातायात नीति होती है यह उस जगह पर ड्राइवर को किसी कारण से दी होती है ताकि वह इसे ठीक से पढ़े और फॉलो करे। यातायात संकेत और यातायात नीति के दिए जाने का सबसे बड़ा कारण हमारी सड़कों के ट्रैफिक को बेहतर बनाना है। गति प्रतिबंध, ड्राइविंग करते समय गति सबसे बड़ा फैक्टर होता है। अक्सर देखा जाता है कि रोड के अच्छे होने पर ड्राइवर के द्वारा स्पीड बढ़ा ली जाती है, परंतु ऐसा नहीं होना चाहिए कि कम से कम सिटी में तो स्पीड लिमिट को ही फॉलो करना चाहिए। भारत में इन नियमों को फॉलो करके दुर्घटना होने के खतरे से हम बचा सकते हैं और खतरे से बचा जा सकता भी है। हर दिन पुलिस वालों पे इल्ज़ाम लगाने से तो अच्छा है रोज़ trafic rules को अपने आप निभाना सबसे बहुत अच्छा काम है ना। और दूसरी बात यह है, ड्राइविंग करने समय फ़ोन बात करते जाना भी खतरे से खाली नहीं, आपके साथ साथ यमराज भी आ जाएंगे कॉन्फ्रेंस में। तो अपने अंदर नशा करके आप गाड़ी चलाते तो अपनी फैमिली के बारे में कुछ सोचो, ताकि वो लोग का दर्द भी समझो। खाना है तो खा लो, गाड़ी चलाना है तो चलाओ। गाड़ी चलाते हुए आप सिगरेट पीना, खाना ये नको करो। हम लोग है कि इंसान है, कोई गाय या भैंस नहीं। देखने के समय पहले स्मूथ ही रहता, लेकिन डिवाइडर को लग गया तो इतना स्ट्रांग रहता, उससे बच पाना तो बहुत मुश्किल है, नामुमकिन। लाखों रुपए रखकर और कुछ लोग छोटे गाड़ियों के लिए हजारों रुपए रखकर भी गाड़ियां खरीदते हैं, तो एक हजार रुपए रख के हेलमेट क्यों नहीं खरीद सकते? उसके लिए क्यों इतना सोचते? अपनी जान भी बच जाएगी, साथ में अपने फैमिली को भी सिक्योर फील हो गया। तो प्लीज़ कार चलाने वाले ज़रूर सीट बेल्ट डाल लीजिए और गाड़ी चलाने वाले हेलमेट ज़रूर पहनिए। प्लीज़ हमारी छोटी सी गुजारिश है आप लोगों। हम आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे वीडियो क्लिप्स बता रहे हैं जो है सही है, वो सच में जो आजकल रोड ट्रैफिक में और डिवाइडरों के पास और रास्ता चलते समय साइड वॉक करने वालों के ऊपर भी गाड़ियां चलते जा रही है, तो ये सब आपको वीडियो क्लिप एक बार ध्यान से देखिए। कभी-कभी लोग सामने वाली गाड़ी को ओवरटेक करने के समय अपनी गाड़ी खुद घाई में गिरा लेते हैं और नुकसान खुद को पहुंचा लेते हैं, साथ में उन लोगों को भी नुकसान होता, केस सब कुछ, साथ में उनकी फैमिली और आपकी फैमिली दोनों भी मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा। तो आप ही क्यों नहीं सुधर सकते? अपने आप से सुधरने से साथ साथ दूसरों को भी सुधार सको। दूसरी बात, हाईवे पर इतना ओवर स्पीड नहीं जाओ, ताकि आपके ओवर स्पीड के वजह से कभी-कभी गाड़ी स्लो चलाने वालों को एकदम झटका लग जाता है। तो देखकर लिमिट में चलाओ, जब आगे पीछे गाड़ियां कोई भी नहीं तो अपने एक लिमिट स्पीड में चले जाओ, कहीं गाड़ी स्किड हुआ भी तो प्रॉब्लम हो जाएगी। प्लीज़ आप घर से निकलते समय ये एक बार ध्यान में रखिए कि आपका घर आने का इंतज़ार अपनी फैमिली, माँ, बहन, बेटी कोई भी आपका इंतज़ार करते रहते। तो जब घर से निकले हुए इंसान घर आने तक उन लोगों का भी डर लगा रहता। मैं इसीलिए आज ये वीडियो बना रही हूँ कि मेरे कुछ ऐसे दोस्तों को मैं खो बैठी हूँ। प्लीज़ आप लोग अपने साथ साथ अब दूसरों का भी ख्याल ज़रूर रखिए। हो सके तो इस वीडियो को देखने के बाद प्लीज़ आगे भी शेयर करिए अपने दोस्तों में और रिश्तेदारों में। प्लीज़ व्हाट्सएप और फेसबुक में भी शेयर ज़रूर कीजिए। ये हमारी छोटी सी कोशिश है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए। आप ऐसा नहीं समझो ये वीडियो बोरिंग लगा। वीडियो बोर लगने से पहले आपके लाइफ के लिए हम छोटी सी हमारे channel की तरफ से एक गुजारिश है। तो अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो ज़रूर हमें नीचे डिस्क्रिप्शन में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। कभी कभी ज़िंदगी में सिर्फ अपने ही अपने नहीं होते, तो बाहर के लोग ही यानी कि दोस्त या कोई भी हमारे ज़िंदगी को एक अच्छे रास्ते पे लाने के लिए हमारी मदद किए होते। तो ऐसे लोग अगर हमारे ऐसे कुछ घटनाओं से गुजर गए तो हमें बहुत दुख पहुंचाता। तो हमारे जैसे घर में लोगों को हम कितना सुरक्षित रखना चाहते हैं, तो ऐसे ही दोस्तों को या बाहर के लोगों को भी सुरक्षित महसूस करना कि उनकी भी फैमिली रहेगी। प्लीज़ आपके कोई भी ऐसे दोस्त ट्रक्स चलाते हो और हाईवे पे गाड़ियाँ चला, इन लोगों को बोल दीजिए, उन लोगों को भी प्लीज़ ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि हाईवे पे गाड़ी चलाने के समय कभी-कभी छोटे गाड़ियाँ या कार या बाइक कोई भी बड़े गाड़ी को ओवरटेक करने के समय खुद अपने जान पे खतरा मोल लेते हैं और कभी-कभी बड़े गाड़ी भी छोटे गाड़ियों को रास्ते में आकर उन लोगों को भी रास्ता प्रॉब्लम कर देते हैं, साथ में उनको नुकसान भी पहुंच जाता है। तो इस तरीके के वजह से फिर बाद में से कोर्ट कचहरी केस के चक्कर में सारी ज़िंदगी गुजार देते। इससे तो अच्छा है जो पुलिस वाले ने हमारे लिए सुरक्षित रूल्स बनाए उनको फॉलो कीजिए, ताकि वो लोग भी हमारे सुरक्षित रहने के लिए ही तो सुरक्षित trafic rules बनाए हुए हैं। तो उन लोगों की भी फैमिली है, तो क्यों उन लोगों को हम परेशान करें। तो उन लोगों की बात मानकर हम भी हम सही रास्ते पे जाने से उनका भी काम थोड़ा आसान हो सकता है। दोस्तों अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ ज़रूर लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए और channel को SUBSCRIBE कर लीजिए। Thanks for watching. जय हिंद दोस्तों, अपना ख्याल रखिए।